हेलो माई यूद्व फैमली विलकम टू माई चैनल मैं हूँ आईशा खान और आज बना रही हो शिमला मिर्च आलू की सबजी जो बहुत टेस्टी बनी थी बहुत मज़े की जरूर ट्राइ करेगा फ्रेंड्स खूप चटपटी मसालेदार बहुत सिंपल रेसिपी ये स्टार करते हैं जिसके लिए मैंने दो बड़े चमश तेल के लिए हैं तेल हलका से जब गरम हो जाएगा तो इसमें तीन गाट प्यास की डाल देनी है काटके और इसको अची तरह से फ्राइ कर लेना है जब यह हलकी सी लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएगी यह देखिए हलकी सी कोल्डन ब्राउन होगी जादा नहीं जलाना है तो इसमें और वैजी जाट कर देंगे इसमें मैंने तीन शिम्ला मिर्च काटके डाल दी है मैंने हरी शिम्ला मिर्च का यूज करा है इसको थोड़ा सा फ्राइ कर लेते हैं पहले उसके बाद मैंने इसके अंदर अब हरी मिर मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम साधा कर सकते हैं जितनी पीचा है बस यह थोड़ा सा जब सौफ्ट हो जाए तो मैंने फिर इसमें एक चमच जीरे का आड़ करा है और मसाले आड़ कर देते हैं जिसमें मैंने एक चमच नमाक एक चमच हल्दी एक चमच लाल मिर्च करेंगे बस जब थोड़ी मिक्स हो जाएगी तो मैं उसके अंदर चार आलू मैंने काटके डाल दिये हैं और उन्हें भी अच्छी तरह से चला लिया है बहुत असानी से बन जाती है बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स जरूर ट्राय करेंगा पस इसमें मैंने थोड़ा स जादा नहीं डाला है थोड़ा सा डाला आधा कप के करीब समझ लिए धक के रख दिया है कम से कम 10 मिनट के लिए बीच में चला चला के देखना है कि मतलब जले ना सबसी हमारी बस अब जो है बिल्कुल डेडी है आलू को सबाद चेक कर लेते हैं कि आलू हमारे गल गये है या नहीं गले हैं तो उसको आप चेक करने के लिए देखिए आलू को बीच में से इस तरह से इसे करके काट के यूं बीच में से देख लेंगे तो इसमें पता लग जाएगा कि आपके आलू गल गए हैं सब्जी बिल्कुल रेडी है बस पानी जब तक बिल्कुल खुशक ना मुझे मेरे कमें सेक्शन में बताइए आप लोग को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है चलिए फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई टेक कियर थैंक्स फॉर वाचिंग